से 80% हो गया, इन्होंने बढ़ाया है कि घटाया है, पूछो इनसे।
कर रहे थे, 700 साल आक्रांता राज कर रहे थे, आप ही कहते हैं तलवार के जोर पर
अमीश भाई दोनों से बुलवा लो, मैं नहीं बोलूंगा।
ये क्या मतलब, आप मुगलों को अपना क्यों मान लेते हैं?
यहाँ पर राज हो रहा था। फिर अगर 80% नहीं,
औरंगजेब से रिश्ता जोड़ते हैं, राम से रिश्ता तोड़ते हैं आप।
मैं कोई रिश्ता नहीं जोड़ रहा, ये तो जो
देखो अमीश भाई,
आपने बोला हमारे हम थे जब हमने तो बढ़ाया।
इल्जाम ये लगा रहे हैं मैं वो कह रहा हूं कि आप ये भड़काते हैं।
ये जो कश्मीर में लोग मारे गए उस पर इस प्रकार के बेशर्मी करना, आपको लगता है ये अभद्रता आपको मेरे को और इस शो को झेलना चाहिए? ये कश्मीरियों को, पंडितों का मारा जाना ये नौटंकी है? ये सब नौटंकी है?
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं।
किसी महिला के साथ रेप होना नौटंकी है? मस्जिद क्या और क्या, look at his facial expression.
देख कहाँ की बातें कहाँ।
नहीं नहीं, हंसने का, आप महिलाएं हैं, आप भी मत हंसे प्लीज। किसी महिला के साथ रेप होना ये और ये हंसने का विषय नहीं है, ये विषय नहीं।
मैंने रिड्रेसल कमीशन पर पूछा, जवाब नहीं देंगे।
अमीश भाई, I object in your show.
कितने लोगों को बसाया उस पर जवाब नहीं देंगे।
मैं न्यूज़ 18 के शो में ये ऑब्जेक्ट करता हूं कि जिस प्रकार का बिहेवियर आज Shoaib Jamai ने दिखाया है, जब मैंने कहा कि कश्मीरी महिलाओं के साथ बलात्कार हुआ, ये नोट किया जाए, जनता जनार्दन देखे इनके इनसेंसिटिविटी को।
और ड्रामाबाजी खुल,
लेकिन हमारा
आप ड्रामा
ये
इल्जाम ये है कि आप इसको पॉलिटिकल मिल्किंग कर रहे हैं उसकी।
कर रहे हैं। मैं
आप
नहीं नहीं नहीं, ये
आपको
यहां मत आइए प्लीज।
पॉलिटिकल will नहीं है
बेस्ट
नहीं नहीं
सर, ये
ड्रामेटिस्ट अवार्ड,
नहीं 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 प्लीज प्लीज,
ये
नहीं नहीं, ऐसे
ये
ये आप इनको दूर रखिए,
नहीं, ऐसे नहीं, ऐसे नहीं
ड्रामा शोभा नहीं देता।
इनका कोई भरोसा नहीं है, ये पेट्रोल बम लेके
नहीं, ये ड्रामा ये शोभा नहीं देता, ये
संबित पात्रा
आएंगे, इनको दूर रखिए, इनको ऐसे लोगों को दूर रखिए, ये कुछ भी बम ला सकते हैं।
ड्रामा शोभा नहीं देता। नहीं नहीं, देखिए महिलाओं के साथ रेप होता है और ना ना ना, इसको मैं अलाउ नहीं करता।
नहीं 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 नहीं, ये
नहीं,
मेरे घर में भी बेटी है, आपके घर में भी होगी।
फट जाएंगे अभी, पता नहीं।
संबित
प्लीज
नहीं नहीं, आप दूर
पात्रा इस
प्लीज,
रहिए, आप दूर रहिए, आप दूर रहिए,
देश के सबसे ड्रामेबाज
एक सेकंड,
आप दूर रहिए,
पॉलिटिशियन है,
प्लीज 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 प्लीज,
आप दूर रहिए,
ड्रामेबाज पॉलिटिशियन।
एक सेकंड। नहीं, it is not about
आप दूर रहिए, दूर रहिए।
आप drama
drama, it
पहले नहीं नहीं पहले
करते हैं,
is not about drama.
नहीं नहीं
They
ये ड्रामा करते
नहीं नहीं पहले
ना नहीं, देखिए, नहीं, एक सेकंड
हैं, फुल ड्रामा, नौटंकी।
पहले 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 मैं इनको रिक्वेस्ट करता हूं कि ये हमारे पास ना आए, हमको डर लगता है, पता नहीं क्या कर बैठे।
प्लीज। नहीं देखिए, हंसने की बात नहीं है।
नहीं, ये विषय गंभीर है, हम तो उनके पास नहीं जा रहे हैं। ये पास क्यों आते हैं?
ये गंभीर है, ये गंभीर विषय है।
ये क्यों पास आते हैं? इस प्रकार के मुद्रा के साथ ये पास क्यों आते हैं?
हाँ, ये है मसला, ये है कि पास क्यों आते हैं, ये मेन स्ट्रीम में क्यों आ रहे हैं, ये मेन स्ट्रीम में क्यों आ रहे हैं, ये सवाल है।
ये हाथ उठा करके पास आना, हम इनके पास गए, हम इनके पास आए, ये हाथ उठा करके पास आना,
अरे हिंदू मुस्लिम पास नहीं आएंगे
ये मेन स्ट्रीम में क्यों आ, ये
ये
तो क्या चाहते हैं आप, फ्री
कट्टरता है,
हाथ उठा के पास आएंगे आप,
हो जाए?
ये कट्टरता है,
ये
अरे हाथ
अच्छा
कट्टरता है।
ये पास ना आए।
ये देखिए,
वाह,
और
जो रेप पर कमेंट अभी दिया गया, जो
ये आप मारने आएंगे और ये अच्छी
75 साल,
गायत्री मंच पर कमेंट अभी किया गया, उसके बारे में कोई कुछ कहना
बात है। ना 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 रहमानी साहब,
आप सरकार
चाहता है?
आप ना ना, आप
में,
जिस तरह
हम गले
आप
नहीं, आप
की भाषा का इस्तेमाल हुआ, कोई कुछ कहना चाहता है? आप लोग देश के युवा है, कोई कुछ बोलना चाहता है क्या? हाथ खड़ा करिए, जो बोलना चाहता है। एक हाथ खड़ा हो रहा है, बोलिए बोलिए। एक सेकेंड, एक सेकेंड, बोलिए, क्या पॉइंट है आपका?
सर, जिस हिसाब से हिजाब कंट्रोवर्सी को इतना बढ़ाया चढ़ाया जा रहा है, अगर वही हम गर्ल्स या वुमेन सिक्योरिटी के लिया जाए तो अभी तक जो साल में गैंग रेप के केस आ रहे हैं वो कम हो जाते शायद।
बहुत बढ़िया सवाल है। और ये बहुत, जिस तरह से हिजाब की कंट्रोवर्सी को बढ़ाया गया और जिस तरह से हिजाब का मुद्दा बनाया गया, अगर उसकी जगह महिला सिक्योरिटी विषय होता तो ज्यादा अच्छा होता, ये ज्यादा महत्वपूर्ण है। और आपने, आप Shoaib Jamai, आप यहां पर गिरजा टिक्कू के साथ जो हुआ, वहां पे कश्मीरी महिलाओं के साथ जो हुआ, उसको लेकर आप जिस तरह की मुद्राएं अपना रहे थे, ये वाकई बहुत गलत था।
35 second, every 35 second a woman is raped or molested in this country. This is the
It is objectionable.
आपका गलत इंटरप्रिटेशन है।
कोई इंटरप्रिटेशन नहीं
Interpretation कैसा है?
मैंने की नौटंकी
है, आपने विवेक अग्निहोत्री, आपने कश्मीरी फाइल को ड्रामा और नौटंकी कहा, इसके लिए आपको माफी मांगनी चाहिए कश्मीरियों से।
गलत है क्या? जी जी, आप कुछ कहना चाहती हैं? बोलिए बोलिए।
महिलाओं के साथ बलात्कार हुआ, आप कहता है ये नौटंकी है? कौन कहता है ये नौटंकी है?
OTT platform पे
अरे
शर्म आनी चाहिए, शर्म
ले आई ना,
कश्मीरी पंडित का मुद्दा अलग है
आनी चाहिए। ये बोल रहे हैं
नहीं, देखिए
भाई, पिक्चर अलग है।
कि नौटंकी है,
देखिए, जो लोग कश्मीरी पंडितों की इस त्रासदी की हंसी उड़ा रहे हैं, देश की जनता उन्हें जवाब देगी।
एक कमर्शियल फिल्म है, अगर इतनी उससे चैरिटी कर दी है।
सर, मेरा एक क्वेश्चन है कि बॉलीवुड में मुस्लिम मुल्क के ऊपर my name is Khan movie बनी है, न्यूयॉर्क मूवी बनी है, हैदर, बहुत सारी मूवीज़ बनी है, लेकिन जब हमने कुछ नहीं करा तो एक कश्मीर फाइल्स जो मूवी बनी है, इसमें हमारी कश्मीर पंडित के बारे में जब बात हो रही है तो तुम्हें क्यों प्रॉब्लम हो रही है?
वो इसलिए क्योंकि सच्चाई निकलकर बाहर आ रही है ना, वो इसलिए क्योंकि चरित्र सामने आ
नहीं, तो हमने कहा ना,
मतलब
रहा है, वो इसलिए
आप कमर्शियल मूवी
कट्टरपंथ वो नहीं था कि कश्मीरी
कि देखिए किस तरह
बनाए हुए हैं,
पंडितों को मारा गया,
की बातें कर रहे हैं। अरे जो अपने
आप सच्चा
कट्टरपंथ यह है कि फिल्म बना दी गई।
अपने घर की महिलाओं को दबाकर रखना चाहते हैं वो दूसरों को कहां बाहर निकलने
जी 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 जी, बोलिए बोलिए।
जब निकिता ने एक सवाल पूछा तो सर ने बोला कि आपको जब फिल्म आई है उसके बाद पता चला, तो जब तक फिल्म नहीं आई थी तब तक ये मुद्दा क्यों नहीं उठाया गया?
देंगे?
फिल्म आने के बाद ही क्यों उठाया गया?
ये पूछिए इनसे।
अरे वो आपसे पूछ रही है,
नहीं, ये सवाल मैं सत्ता में
पूछिए इनसे।
आपके पास जवाब नहीं है तो।
नहीं हूं, हमने हमेशा उठाया,
नहीं बोला
कहां?
हमने कश्मीरी
ये उठा रहे थे,
सर, अभी
अरे कहां
पंडितों की,
ये हमेशा उठा रहे थे।
आपने ही बोला सर, सर सर अभी आपने ही बोला
कहां कहां उठाया? कश्मीरी
मैं आपको तस्वीरें
कि।
पंडितों का मुद्दा भारतीय जनता पार्टी एकमात्र ऐसी पार्टी है जिसने लगातार उठाया और लगातार बोला गया।
दिखाता हूं ना, आपने नहीं उठाया
और जो बार बार इन्होंने कहा ना सरकार की बात, 1986 में अनंतनाग में
और उठाते रहे, किया कुछ नहीं, उठाते रहे, किया कुछ नहीं।
जी जी जी,
1986 में अनंतनाग में दंगा हुआ था, इन्होंने
मैनिफेस्टो में आपके मैनिफेस्टो में,
मैं खत्म करता हूं इस चर्चा को।
कुछ नहीं किया राजीव जी के सामने।
लेकिन किया कुछ नहीं।
जी जी जी,
जगमोहन जी ने राजीव गांधी को चिट्ठियां लिखी 10 से
झूठ बोलते रहे आप झूठ बोलते
जी जी, आप बाकी
ज्यादा, ये बताते हुए।
रहे।
जो नहीं बोले वो बोले। ठीक है ठीक है, फाइनल वर्ड, क्योंकि सरकार से बड़े सारे सवाल हुए। Sambit Patra, final word, 30 second, 30 second.
Kashmiri files movie में आप सबने देखा होगा, मुझे लगता है आपने देखा है, उसमें पुष्कर जी जो अनुपम खेर थे वो हमेशा एक लिस्ट लेके चलते थे, एक प्रोटेस्ट का क्या था, आर्टिकल 370 हटाओ, आर्टिकल 370 हटाओ। देखो इन्होंने कहा हमने कुछ नहीं किया। जो कश्मीरी पंडित के प्रॉब्लम का मेन जड़ था अनुच्छेद 370, उसको मोदी जी ने हटाया। इन लोगों ने कहा खून की नदियां बहेंगी। ये वही दो लोग हैं जिन्होंने कहा था अनुच्छेद 370 को छू के देखो हिंदुस्तान टूट जाएगा।
Then क्या उससे पंडितों का
और ये Shoaib Jamai ने कहा था कि कोई भी तिरंगा तक नहीं उठाएगा।
नहीं, वो तो उन्होंने कहा था जिनके साथ आप सरकार में थे, वो उन्होंने कहा था, वो उन्होंने कहा था जिनके साथ आप सरकार में थे, आप नहीं थे
और रहमानी साहब कहते थे खून की नदियां बहेंगी। ये वो देखिए ये।
चलिए, मुझे इस कार्यक्रम को यहीं समाप्त करना होगा, मेरा समय यहां पर समाप्त हो चुका है।
भाई। वो जो कह रही थी तिरंगा।
लेकिन ये चर्चा वाकई बड़ी महत्वपूर्ण है। कट्टरता तभी भारत को छोड़ेगी जब मानसिकता उससे बाहर होगी, जब हम ये नहीं मानने को तैयार है कि हिजाब अब पहनना स्कूल के अंदर, बाहर आप डालिए, अब गैर कानूनी है क्योंकि कोर्ट ने बोल दिया है, तो उसको मानना पड़ेगा। राम मंदिर अगर बन रहा है तो उसको एक्सेप्ट करना पड़ेगा। 370 अगर हट रही है तो बोलना पड़ेगा कि भारत सरकार का प्रोगेटिव है, हटा रही है। सीए अगर कानून आ रहा है उसमें किसी की नागरिकता नहीं जा रही है, उस पर झूठ और भ्रम नहीं फैलाना होगा। आप पूछते हैं ना किसी डिबेट में सोल्यूशन नहीं निकलता, सोल्यूशन यही है कि आप झूठ बोलना बंद कर दें।